मैं प्रोफेसर Dr. Nabia Tariq हूँ और आज हम बात करेंगे polycystic ovarian syndrome के बारे में। Polycystic ovarian syndrome kya hai? ये बेसिकली बहुत ही कॉमन यंगर एज ग्रुप का प्रॉब्लम है जो कि तकरीबन 15 टू 20% यंग लड़कियों में पाया जाता है। और इसकी वजह क्या है? ये जेनेटिक भी है, एनवायरमेंटल भी इफ़ेक्ट होता है और ज़्यादातर उन फैमिलीज़ में जिसमें डायबिटीज़ पाया जाता है उसमें ये ज़्यादा कॉमन है। और डिफरेंट तरीक़ों से प्रेजेंट करता है। इसका कोई एक आध सिम्टम या एक आध डायग्नोसिस नहीं बनता, ये डिफरेंट तरीक़ों से प्रेजेंट करता है। पीरियड्स में इरेगुलरिटी हो सकती है, दो दो तीन तीन महीने के बाद पीरियड्स आ सकते हैं, बहुत फ़्लो कम हो सकता है, वज़न बढ़ सकता है, चेहरे पे बाल और एक्ने के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और इनिशियली मरीज़ इस तरह से प्रेजेंट करता है। आप डायग्नोसिस करने के लिए बहुत लंबे चौड़े टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। आपका क्लिनिकल डायग्नोसिस प्लस एक अल्ट्रासाउंड जिस पे पॉलीसिस्टिक ओवरीज पाई जाती हैं उसके ऊपर आप आराम से डायग्नोसिस कर सकते हैं। और इसकी लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें ये पता होना चाहिए कि अगर हम fertility, menstrual irregularity, weight gain और चेहरे पे बाल वगैरह के लिए कंसर्न नहीं है तो लॉन्ग टर्म भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिसमें हार्ट प्रॉब्लम्स, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन और यूट्रस के कैंसर्स तक शामिल हैं इसके लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस में। इसका इलाज बहुत ज़रूरी है। सिम्टम्स हो सकता है आपको इतने बॉदर ना करें, जितनी जल्दी आप इसका इलाज शुरू कर सकते हैं उतना बेहतर है। और इलाज में सबसे पहली चीज़ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है, वज़न कम करना है, डाइट, एक्सरसाइज से हेल्दी डाइट का और बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इसके साथ साथ चूँकि ये डिज़ीज़ मेटाबॉलिक है और इसमें insulin resistance होती है तो हमें इंसुलिन सेंसिटाइज़र वगैरह भी देने पड़ते हैं और मेडिकेशंस का रोल भी है इसमें, लेकिन इसमें ज़्यादातर आपका अपना वेट लॉस की एफर्ट है। Thank you so much.